वेल्कम बैक टो आर चैनल अन्वेशास क्रियेटिविटी और आज का वीडियो है बहुत ही खुबसूरत प्लांट बोगन विला पर बोगन विला एक ऐसा प्लांट है जो की सर्दियों में भी और गर्मी में भी फ्लावरिंग करता है कुछ टाइम के लिए ये फ्लावरिंग किकी देकर प्लांट में लेता की ब्und कर देता है और चैनल ठेकर में अगर के लोग सब्सक्रावर जो हूँए मीडियों में अलग से बना चुकी हूं लेकिन आज में आपके लिए और प्लावरिंग करें तो यहां आज बाल प्लावरिंग नहीं कर रहा है इसके लावा एक और बोगन विला मैंने लगाया है यह वाला यह भी फ्लावरिंग नहीं कर रहा है तो क्या रीजन है कि यह फ्लावरिंग नहीं कर रहा है प्लावरिंग नहीं कर रहा है तो इस टाइप के कमेंट मेरे पास बहुत आते हैं तो मैंने सोचा कि चलिया आज आपके साथ में एक वीडियो शेयर करती हूँ तो सबसे पहली बात तो ये है कि बोगन विला एक ऐसा प्लांट है जिसमें अगर आप थोड़ी वाटरिंग कम करेंगे तब वो अच्छे से फ्लावरिंग करता है बहुत जादा पाली देने पर ये फ्लावरिंग नहीं करता है बलकि इसके पत्ते बड़े होते जाते हैं इसक मिट्टी अापको सूक है लगा है लेकिन अगर हम इसको खूद करके देखें तो इतनी मौल मिट्टी है तो आप फिर आप तुरत वाटरिंग करें और अगर आपको लगता है कि आप जोड़े है एक दिन वबिया से उती तो ये तो रही watering की बात अब मैं बात कर लो sunlight की बात की बही ऐसा plant है जिसको भरपूर sunlight की जरूरत होती है तो अगर आप इसको जहां पर भी full sunlight आती है सारे दिन की आती है जितनी भी आप इसको sunlight देंगे उतना ये अच्छे से grow करेगा और flowering करेगा क्योंकि जहां पर sunlight आएगी वहीं ये flowering करेगा इसको धूप की बहुत जरूरत होती है अच्छा अगर मैं fertilizer की बात करूँ तो fertilizer जो है वो आप इसको कोई भी fertilizer दे सकते जैसे की गोबर खाद या फिर वर्मी कमपोज ये दो fertilizer ऐसे fertilizer हैं जो आपके plant को एक तो सौस्तर रखेंगे दूसरे full produce करने में बहु अगर आप फूल नहीं आ रहे हैं तो ऐसे में क्या किया जाए तो उसके लिए मैं आपको बताओं कि देखें अगर आपका पौधा बिल्कुश स्वस्त है हरा भरा है क्योंकि इसके उपर कोई pest वगरा तो attack करते नहीं है तो फिर भी आप चाहें तो इसके उपर pesticide 22-25 दिन में एक बारी कर सकते हैं जिसे की कोई भी और चीटी वगरा भी ना लगें वैसे इसके उपर बहुत क कोई भी मौसम हो चाहें जैसे आज कल बरसात के बाद का मौसम क्योंकि बरसाते खतम ही हो रही है दीरे दीरे करके तो बरसात के बाद में अब यह आज कल का मौसम बहुत अच्छा मौसम है अगर आप इस टाइन पर अपने प्लांट में प्रूनिंग करेंगे तो वह बहुत अच्छे से फिर नए से flowering start कर देगा जैसे कि आप देखिए ये वाला plant जो है ये है मेरा बिल्कुल healthy plant है लेकिन इसमें flowering नहीं हो रही है तो दो तीन कारण होते हैं इसके एक तो आप इसमें fertilizer नहीं दिया है तभी भी इसमें flowering नहीं होगी बहुत टाइम से अगर आपने fertilizer नहीं दिया है तो भी flowering नहीं होगी दूसरा आपने watering बहुत ज़्यादा कम की है तभी नहीं होगी बहुत ज़्यादा watering कर रहे हैं तभी भी नहीं होगी इसके अलावा एक reason और है जो must है इसका कि भोगन विला में फूल ना आने का एक करण ये होता है कि इसको pruning बहुत पसंद है तो आप इसको time to time इसमें अगर pruning करते रहेंगे तो आपका फूल जो है एक तो पौधा जो है आप मंचा ही शेप में इसको ढाल सकते हैं दूसरा ये कि आप जब पूनिंग करेंगे तभी इसके अंदर फ्लावरिंग स्टार्ट होगी जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा काफी बड़ा प्लांट था ये वाला तो मैंने इसमें छोटी-छोटी सी एक ये ब्रांचा भी काटी है और पिछले तीन महीने में मैं इसमें दो बार प्रूनिंग कर चुकी हूँ तो अभी रिजल्ट दिखाते हूँ आपको ये जो आप पत्या देख रहे हैं पत्यों के ऊपर छोटी-छोटी पत्या देख रहे हैं ये देखिए जहां पर इस टाइप की कलरफूल सी पत्या ग्रो होती है ये देखिए जहां पर ये कलरफूल सी पत्या ग्रो होती है वहीं से ये फूल निकलते हैं ये देखिए इसके उपर भी कलरफूल सी पत्या ग्रो होने लगी है ये देखिए तो यहां पर जहां पर से कलरफूल सी पत्या ग्रो होती है यो आज़े प्रूनिंग करें और ऐक चीज और बताँगी में आपको कि अगर हो सके तो आप इसमे महीने या दो महीने में एक बार दो मुठी नीमखली ज़रूर दे क्यूंकि नीम खली देने से क्या होता है कि आपका पौधा एक तो पैस्ट वगड़ा से बचा रहता है कीडे जो होते हैं मिटी में उससे भी बचा रहता है दूसरी चीज ये कि आपका पौधा जो है उसमें फूल प्रडियूस करने में मदद मिलती है नीमखली भी एक ऐसा फर्टिडाइजर है जिससे की फूल प्रडियूस करने में मदद मिलती है तो आज की जानकारी इतने ही थी उम्मीद करते हूँ आपको पसंद आई होगी अगर अच्छा लगा आज का वीडियो तो लाइक और शेयर जरूर से करें जल्दी मिलोंगे आपसे अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए पाए